अभी हम लोग देखेंगे फीड पाइप में कैसे प्रेशर चार्ज होता है। तो ये एम आर वन का प्रेशर इनलाइन फिल्टर 138 होते हुए ये जो डुप्लेक्स चेक वाल्व 92 है यहाँ होते हुए आता है ब्रेक फीड पाइप का रेगुलेटर नंबर 137 में। और ये जो 137 है रेगुलेटर, इसका रोल है ये जो रिले वाल्व है 93, ये होता है relay valve of feed pipe. इसका कंट्रोल पोर्ट में 6 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक प्रेशर सेट करके भेजना, ये काम है इस रेगुलेटर का। फिर से ये जो 93 यानी कि फीड पाइप का रिले वाल्व है, ये फिर ये लाइन से प्रेशर को लेगा, फिर ये प्रेशर यदि 136 कॉक खुला है तो 136 को होते हुए ब्रेक फीड पाइप में चला जाएगा। और यहाँ पे एक प्रेशर स्विच है 34, ये देखेगा ब्रेक फीड पाइप में प्रेशर जाता है कि नहीं। और ये 107 एक टेस्ट पॉइंट रखा है, ये इंश्योर करता है कि 6 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक प्रेशर गया है कि नहीं।